जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं अजय स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Exam India war में। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे रेड ब्लड सेल्स, जो रक्त कणिकाएं होती हैं, जो ब्लड कार्पोस्कल्स होती हैं, उसमें आ जाती है रेड ब्लड सेल्स यानी लाल रक्त कणिकाएं। तो चलिए, सबसे पहले इसका काम क्या होता है। तो ब्लड में रेड ब्लड सेल्स, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स पाई जाती हैं, सबके ब्लड में पाई जाती हैं। अब ये काम क्या करती हैं, हम जो ऑक्सीजन सांस लिए अंदर गई, ये हमारे फेफड़े में जाएगी, ब्लड को फिल्टर करेगी, वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड निकाल लेगी और ऑक्सीजन उसमें डाल देगी। फिर कहाँ जाएगा, हमारे हार्ट में जाएगा, हार्ट उसको पंप करेगा, पूरी बॉडी में जाएगा और फिर वही प्रोसेस चलती रहती है। तो जो ऑक्सीजन और कार्बन ऑक्साइड को लाने और ले जाने का काम करती है वो हमारी रेड ब्लड सेल्स करती हैं। तो सबसे पहले <clears throat> इनका रासायनिक नाम या उपनाम क्या होता है। सबसे पहले तो क्या, लाल रक्त कणिकाएं। क्या चीज साथी, लाल रक्त कणिकाएं यानी रेड ब्लड सेल्स। तो इनका जो रासायनिक नाम होता है वो होता है erythrocytes. इनको और किस नाम से जाना जाता है, तो इरिथ्रो erythrocytes, erythrocytes नाम से भी इनको जाना जाता है, यानी इनका उपनाम क्या होता है साथी, erythrocytes होता है। अब ये जो डब्ल्यूबीसी आपका आरबीसी और जो प्लेटलेट्स होता है उसमें सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं। अगर पूछा जाए कि तीनों जो कणिकाएं हैं जो हमारे ब्लड सेल्स में, ब्लड में जो सेल्स पाई जाती हैं, सबसे ज़्यादा कौन पाई जाती हैं, तो यही आपका आरबीसी पाया जाता है। अर्थात लिख लीजिए कि तीनों सेल्स यानी जो ब्लड सेल्स होती हैं, सेल्स में सर्वाधिक पाई जाती हैं, सर्वाधिक पाई जाती हैं। तो पाई जाती हैं तो साथ ही कितनी पाई जाती हैं, इनकी संख्या भी कुछ होगी। तो अगर आप वयस्क हैं, आप एडल्ट हैं, तो एक एडल्ट ह्यूमन की बॉडी में अगर पुरुषों की बात करें तो संख्या लिख लीजिए यहाँ पर। साथ ही क्या आप बात करेंगे, संख्या। साहब जो आरबीसी होता है, अगर आप पुरुष हैं, एडल्ट हैं, तो आपकी बॉडी में पाँच से साढ़े पाँच मिलियन और एक मिलियन होता है दस लाख के बराबर, तो यानी पचास से पचपन लाख के करीब पाई जाती हैं। तो किसमें साथी, <clears throat> पुरुषों में पाँच से साढ़े पाँच मिलियन मिलियन। और जो आपका एक मिलियन होता है ना साहब, वो होता है दस लाख के बराबर, दस लाख के बराबर। तो यानी पचास से पचपन लाख भी इसको बोल सकते हैं या पाँच से साढ़े पाँच मिलियन बोल सकते हैं। अगर हम महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में कम पाई जाती हैं। <clears throat> महिलाओं में कितनी पाई जाती हैं साथी? तो चार से साढ़े चार मिलियन, चार से साढ़े चार मिलियन यानी चालीस से पैंतालीस लाख के करीब पाई जाती हैं। किनमें? महिलाओं में। <clears throat> अब ये बनती कहाँ है? हमारे शरीर में कहाँ बनती हैं? अब कोई मिठाई की दुकान में तो बनती नहीं होंगी कि हाँ हलवाई साहब आए और रेड ब्लड सेल्स बना दिए, ऐसा तो कुछ होता नहीं, बॉडी में तो ऐसा होता नहीं। तो ये भी हमारी जो रेड ब्लड सेल, वो रेड ब्लड सेल्स होती हैं, आरबीसी होती हैं, ये रेड बोन मैरो में पाई जाती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं निर्माण, इनका निर्माण कहाँ होता है साथी? निर्माण तो इससे दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। एक तो अगर आप वयस्क हैं और जब हम मम्मी के पेट में होते हैं, अर्थात जब भ्रूणीय अवस्था में होते हैं, तो इनका निर्माण प्लीही में होता है। तो लिखिए, निर्माण भी दो जगह होता है, भ्रूणीय अवस्था, भ्रूणीय अवस्था यानी जब हम मम्मी के पेट में थे तब इसका निर्माण कहाँ होता था? तो साथ ही ये प्लीही में होता था, प्लीही, स्प्लीन, प्लीही में होता है। पर जब हम, अब जैसे हम हैं तो हमारे कहाँ हो रहा होगा? अब तो हम मम्मी के पेट में है ना, है कि कोई है तो कमेंट कर देना भाई, हैं। तो इस वक्त कहाँ होगा? तो साथ ही अब हो रहा है, इसको क्या लिखेंगे यार, ऐसे नॉर्मल जो होता है भ्रूणीय अवस्था में प्लीही में, अन्यथा जो होता है वो होता है रेड बोन मैरो। कहाँ पर? रेड बोन मैरो में होता है। रेड बोन मैरो यानी लाल अस्थि मज्जा, लाल अस्थि मज्जा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना। अगर वो भ्रूणीय अवस्था में पूछेगा तब हम प्लीही बताएंगे, और ऐसे पूछ ले कि आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है, तो साहब रेड बोन मैरो में होता है, यानी कहाँ पर? लाल अस्थि मज्जा में होता है। <clears throat> अब किसकी बात करेंगे साथी, इसका काम क्या होता है? तो वर्क लिख लीजिए, वर्क यानी काम क्या करता है। तो जो आरबीसी होता है, रेड ब्लड सेल्स होता है, वो अपने ऊपर ऑक्सीजन को बैठाकर हमारी सेल्स जो छोटी छोटी कोशिकाएं होती हैं उन तक ले जाता है, और वहां से क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड को अपने ऊपर बैठाएगा और हमारे फेफड़े तक लाएगा। फिर हम उसको क्या करेंगे, सांस के माध्यम से बाहर निकाल देते हैं। तो क्या करता है साथी, ऑक्सीजन ऑक्सीजन यानी O2 व कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 को लाने व ले जाने का काम करता है, लाने व ले जाने का काम करता है। तो लिख लीजिए आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कणिकाएं। इनका उपनाम erythrocytes या रासायनिक नाम erythrocytes होता है। तीनों सेल्स में सर्वाधिक होती हैं। संख्या की बात करें तो पुरुषों में साथ ही पचास पाँच से पचपन ओ पाँच से साढ़े पाँच मिलियन या पचास से पचपन लाख, जबकि महिलाओं में चार से साढ़े चार लाख वो चार मिलियन यानी चालीस से पैंतालीस लाख पाई जाती हैं। निर्माण भ्रूणीय अवस्था में प्लीही में, और नॉर्मल अगर पूछे कि आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है तो रेड बोन मैरो में होता है। वर्क की बात करें तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को लाने ले जाने का काम करता है। तो आपने इतना लिख लिया होगा। अब बात करते हैं साथ ही इनकी डेथ कहाँ होती है। तो किसकी बात करेंगे साहब? बात करते हैं डेथ की। अगर मैं इसके जीवन अवधि, जो आरबीसी कितने दिन जीती है, आपने सुना होगा लोग कहते हैं खून रोज बनता है, खून रोज मरता है। तो साहब यही जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं, डब्ल्यूबीसी होती है, इनकी एक निश्चित जीवन अवधि होती है, कुछ दिन के बाद ये खत्म हो जाती हैं। तो जीवन अवधि, आरबीसी की जीवन अवधि की बात करते हैं, कितने दिन आरबीसी या रेड ब्लड सेल्स जीती हैं, तो 120 दिन, 120 दिन जीती हैं। मृत्यु कहां पर होती है इसकी? तो मृत्यु जहां पर भ्रूणीय अवस्था में आरबीसी का निर्माण हो रहा था वहीं पर मृत्यु होती है। तो कहां पर मृत्यु होती है? मृत्यु भी प्लीही में होती है, प्लीही। और प्लीही को ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी यानी आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। रेड ब्लड सेल्स का किसको? प्लीही को रेड ब्लड सेल्स का कब्रिस्तान कहा जाता है। कब्रिस्तान यानी जहां पर मुर्दों को दफनाया जाता है। तो आरबीसी की मृत्यु यहीं पर होती है, इसलिए आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है। तो साथ ही कंफ्यूज नहीं होना है। जब भ्रूणीय अवस्था में, जब माँ के पेट में होते हैं तब स्प्लीन यानी प्लीही में निर्माण होता है, प्लीही में तब निर्माण होता है। पर अब जैसे हम हैं तो हमारी जो बॉडी की आरबीसी है, जो रेड ब्लड सेल्स है, उसकी डेथ कहाँ हो रही होगी? इसी प्लीही में हो रही है।
अब नेक्स्ट बात करते हैं किसके साथी, इसमें जो आरबीसी होता है एक सेल्स है, और सेल्स में आपने सुना होगा जो कोशिका होती है उनमें क्या पाया जाता है साथी, केंद्रक, केंद्रक यानी सेंटर। पर आरबीसी क्या होती है, इसमें जो वयस्क आरबीसी होती है, वयस्क आरबीसी में केंद्रक अनुपस्थित होता है, केंद्रक अनुपस्थित होता है, अर्थात वयस्क आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता। पर दो जानवर इसके अपवाद हैं। पूछेगा किन दो जानवरों में रेड ब्लड सेल्स जो होती है उनमें केंद्रक पाया जाता है, तो इसके अपवाद लिख लीजिए। अपवाद ऊंट व लामा, ये दो जानवर होते हैं, इनकी आरबीसी में क्या होता है साथी, केंद्रक उपस्थित होता है, केंद्रक उपस्थित होता है। तो ऊंट व लामा की आरबीसी जो होती है उसमें केंद्रक उपस्थित होता है, बाकी अन्य जानवर जिनमें रेड ब्लड सेल्स पाई जाती है उनमें केंद्रक अनुपस्थित होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसको लिख लीजिए। अगर साथी बात करें शेप, तो इसका जो आकार होता है, आकार उभयावतल, उभयावतल होता है साथी। तो ये लिख लीजिए, जीवन अवधि 120 दिन, मृत्यु प्लीही और प्लीही को ही आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। वयस्क आरबीसी में केंद्रक अनुपस्थित होता है, पर इस बात के दो अपवाद हैं, ऊंट व लामा। आकार उभयावतल होता है साथी। और जो रेड ब्लड सेल्स का लाल रंग होता है, तो लिख लीजिए जो हमारा ब्लड होता है उसका लाल रंग haemoglobin के कारण होता है और haemoglobin इसी रेड ब्लड सेल्स में पाया जाता है। तो लिख लीजिए, रक्त का लाल रंग, रक्त का लाल रंग haemoglobin, haemoglobin के कारण होता है, के कारण होता है। रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है साथी? haemoglobin के कारण होता है। अब बात करते हैं एक ऐसा यंत्र जिसके द्वारा क्या किया जाता है, आरबीसी को मापा जाता है। क्या किया जाता है साथी? आरबीसी को मापा जाता है। तो बात करते हैं हीमोसाइटोमीटर। किसकी बात करेंगे साहब? हीमोसाइटोमीटर।
हीमोसाइटोमीटर। इसके द्वारा क्या किया जाता है साथी? आरबीसी को मापा जाता है। जैसे कि दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर के माध्यम से, बैरोमीटर के माध्यम से वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, उसी प्रकार जो आपका हीमोसाइटोमीटर होता है आरबीसी की गणना करता है, की गणना करता है। अब साथ ही हमने क्या पढ़ा था? haemoglobin के बारे में पढ़ा था। तो अब haemoglobin के बारे में थोड़ा अच्छे से चर्चा कर लेते हैं। जो हमारा रेड ब्लड सेल्स था उससे जो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता था वो हो चुका। अब किसके बारे में बात करेंगे साथी? haemoglobin. तो यहां पर हेडिंग डाल लीजिए, haemoglobin. haemoglobin तो ये क्या होता है? एक प्रकार का वर्णक, एक प्रकार का वर्णक, अर्थात जिसके वजह से रंग होता है, और इसी की वजह से क्या होता है? ब्लड हमारा लाल रंग का होता है। अब इसमें साथ ही दो प्रकार की वो, इसको एचबी से, एचबी से डिनोट करते हैं। क्या चीज साथी? एचबी, अर्थात आयरन प्लस प्रोटीन, आयरन व प्रोटीन, इन दोनों से मिलकर बना होता है। अब मैं बात करूं 100 ml ब्लड में कितना पाया जाता है haemoglobin, तो साथ ही अगर 100 ml आपका ब्लड निकाला जाए, 100 ml ब्लड निकाला जाए तो करीब 12 से 16 ग्राम, कितना साथी? 12 से 16 ग्राम, 12 से 16 ग्राम उसमें क्या निकलेगा? haemoglobin निकलता है। अगर 100 ml ब्लड निकाल लिया जाए आपका तो उसमें से 12 से 16 ग्राम क्या निकलता है आपका? haemoglobin निकलता है। और एक बात, जब haemoglobin प्लस ऑक्सीजन मिलते हैं, haemoglobin ऑक्सीजन, तो इसे oxyhaemoglobin कहा जाता है, oxyhaemoglobin. और जब haemoglobin व कार्बन डाइऑक्साइड मिलते हैं, जब क्या होता है, खून सेल्स से CO2 कार्बन डाइऑक्साइड को अपने ऊपर बैठाकर फे, फेफड़े की ओर जाएगा, तो उसको क्या कहेंगे साथी?
Carboxylic, carboxylic haemoglobin, haemoglobin. तो ये होता है haemoglobin. haemoglobin के बारे में एक बार फिर से बता दूं आपको अच्छे से। एक प्रकार का वर्णक होता है, अर्थात इसी haemoglobin की वजह से हमारे जो ब्लड का रंग होता है लाल होता है। अब ये आयरन और प्रोटीन से मिलकर बना होता है। और समझ लीजिए ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड इसको बहुत पसंद है, इतना ज़्यादा पसंद है, समझ लीजिए कि ऑक्सीजन इसको, ऑक्सीजन को अपने ऊपर बैठा कर ले जाएगा हमारे शरीर के जो छोटे छोटी कोशिकाएं होती हैं, और इसको ऑक्सीजन को क्या करेगा, कोशिकाओं को दे देगा। इसके बाद कोशिका से क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड को अपने ऊपर बैठाएगा और पुनः हार्ट पर ले जाएगा। फिर हार्ट उसको कहाँ भेजेगा, आ, फेफड़े के पास, फिर फेफड़ा बाहर कर देगा उसको। और जो इस प्रकार का ब्लड होता है जिसमें ऑक्सीजन होती है उसे शुद्ध रक्त कहा जाता है, और जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसको अशुद्ध रक्त कहा जाता है। तो फ्रेंड्स आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। ये डाटा इंपॉर्टेंट है। 100 ग्राम एम एल, 100 एम एल में कितना पाया जाता है, तो 12 से 16 ग्राम। तो फ्रेंड्स आपको क्लास कैसी लगी कमेंट करिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ अपने परिवार को सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।